हेलो दोस्तों, Saabu ki kitchen में आपका स्वागत है। तो आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही टेस्टी सी ये भिंडी वाली सब्जी, जो बच्चे नहीं खाते होंगे वो भी बड़े प्यार से खाएंगे। तो देखिए, भिंडियों को मैंने बिल्कुल एक ही शेप में बीचों बीच इनको चीर लिया है। सामने की, आगे की और पीछे की टिप्स इनकी दोनों मैंने हटा दी हैं, चाहे छोटी भिंडी हो चाहे बड़ी भिंडी। मैंने यहाँ पर आधा किलो भिंडी ली है, आप अपने परिवार के हिसाब से ले लीजिएगा। और यहाँ पर मैंने आठ दस हरी मिर्च ली है, इनको भी मैंने देखिए लंबी शेप में चीर लिया है। और ये तीखी वाली मिर्च नहीं है, इसलिए मैंने यहाँ पर थोड़ी ज़्यादा ली है। यहाँ पर मैंने दो बड़े प्याज लिए हैं, इनको भी मैंने पतला और बारीक लंबी शेप में अच्छे से काट लिया है। और यहाँ पर मैंने लिए हैं दो बड़े टमाटर, इनको भी मैंने देखिए आप देख पा रहे हैं लंबी लंबी शेप में ही काटा है। तो चलिए बनाना शुरू कर लेते हैं। और यहाँ पर मैंने डाला है इसमें करीबन दो से ढाई बड़े चमचे ऑयल, और मैंने यहाँ पर एल्युमिनियम की कढ़ाई ली और गैस को हाई कर लिया है। तो देख लेते हैं तेल हुआ कि नहीं, तेल हमारा एकदम हाई हो गया है। अब इसमें धीरे से डाल देंगे हम अपनी प्याज। हमने हाई तेल में ये इसलिए डाली है तो क्योंकि हमें इनका एकदम इनको क्रंची सा बनाना है और कलर चेंज करना है। जब हमें प्याज क्रंची करनी होती है कुरकुरी सी यानी, तो शुरू में हाई हमें तेल रखना पड़ता है और बाद में हमें करना पड़ता है स्लो। तो देखिए हो गया है ना एकदम क्रंची सी, एकदम कलर भी बड़ा प्यारा आ गया है और खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। तो आप भी ऐसे ही बना लीजिएगा जब आपका क्रंची प्याज खाने के लिए मन करे। तो देखिए निकाल लेते हैं इनको हम, और ऐसे ही बन जाती हैं और बड़ी अच्छी लगती हैं। और इन्हें एक हफ्ते के लिए हम स्टॉक करके भी रख सकते हैं एक डिब्बे में, बाहर ही रखनी है। तो चलिए अब हम कर लेते हैं मिर्चों को फ्राई। मिर्च को हम ध्यान रखिएगा ज़्यादा फ्राई नहीं करेंगे। और गैस को यहाँ पर आप लो टू मीडियम कर लेंगे। गैस पे बिल्कुल हमको हल्की सी ये फ्राई करनी है, ज़्यादा नहीं करनी है, बिल्कुल हल्की सी जैसे सॉफ्ट सी हो जाती हैं। बस देखिए सॉफ्ट हो चुकी है हमारी मिर्ची, आप देख पा रहे हैं। अब इनको हम निकाल लेंगे। तो चलिए मिर्चों को हम सभी को निकाल लेते हैं, एकदम बढ़िया लग रही हैं देखने में भी। तो अब हम डालेंगे इसमें मिर्च निकालने के बाद में अपनी भिंडी। तो सभी भिंडियों को हम इसमें डाल देंगे, क्योंकि भिंडियों को हमें फ्राई करना है इसमें। और तब तक फ्राई करना है हमें अपनी भिंडियों को जब तक हमारी भिंडी ये सॉफ्ट ना हो जाए। और दो से तीन मिनट में अच्छे से ये सॉफ्ट हो जाएंगी और कलर भी इनका अच्छे से चेंज हो जाएगा। आप ये वाली रेसिपी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपके बड़े और बच्चे सभी खुश हो जाएंगे। बहुत ही टेस्टी लगती है और ना ही इनमें जो चिकनाहट होती है वो भी नहीं आती है। तो देखिए हो गया ना कलर चेंज और बिल्कुल सॉफ्ट सी हो गई हैं, एकदम बहुत ही थोड़ी सी लग रही हैं देखने में भी। तो चलिए इनको अच्छे से तेल इनका निचोड़ लीजिएगा, अच्छे से निकाल लीजिएगा। तेल वैसे भरेगा नहीं क्योंकि ये बिल्कुल बीच में से कटी हुई हैं। तो चलिए इनको निकाल लेते हैं हम, और जो एक्स्ट्रा तेल होगा उसे हम एक कटोरी में निकाल लेंगे। थोड़ा सा ही तेल बस अपनी कढ़ाई में रखेंगे। तो निकाल लेते हैं इन सभी को हम।
तो तेल हमने निकाल लिया, थोड़ा सा रखा है। अब हम डालेंगे इसमें टमाटर, जो टमाटर हमने काट के रखे थे। और जब भी मेरे घर में भिंडी बनती है, ज़्यादातर ऐसे ही भिंडी बनाते हैं, बच्चे बहुत पसंद करते हैं। आप भी बना के देखिएगा, आपकी भी बच्चे भी बहुत पसंद करेंगे और बड़े प्यार से खाएँगे। तो अब डाल लेते हैं इसमें थोड़ी सी हल्दी। अब डालेंगे इसमें आधी छोटे चम्मच लाल मिर्ची पाउडर। अब डालेंगे नमक स्वाद अनुसार। और अब डालेंगे इसमें हम सूखा धनिया पाउडर, छोटी आधा चम्मच। अब इसको कर देंगे अच्छे से मिक्स। और इसमें पानी बिल्कुल नहीं डालना है, ध्यान रखिएगा, पानी की ज़रूरत नहीं है। तो देखिए मसाले का कलर भी बड़ा प्यारा सा लग रहा है, खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है, आप देख पा रहे हैं। और गैस को लो टू मीडियम ही रखना है, हाई नहीं रखना है हमें यहाँ पर। तो चलिए अब डाल लेते हैं हम इसमें अपनी मिर्ची, जो मिर्ची हमने फ्राई की थी। अब इसको एक मिनट के लिए ऐसे ही थोड़ा सा हम चला लेंगे, ज़्यादा नहीं चलाना है क्योंकि ऑलरेडी ये सॉफ्ट हुई है हमारी मिर्ची। तो देखिए अच्छे से फ्राई कर लिए, लग रही है ना सुंदर सी, एकदम कलर भी बड़ा सुंदर सा लग रहा है देखने में। तो चलिए अब डाल देते हैं हम इसमें अपनी क्रंची वाली प्याज़ें। तो यहाँ पर थोड़ी सी प्याज हम गार्निश के लिए इसमें से बचा लेंगे। तो हमने प्याज को भी डाल दिया है। मन कर रहा है ना देख के ऐसे ही खाने को, मसाला भी बड़ा टेस्टी लग रहा है देखने में भी और खुशबू तो वाकई में बहुत अच्छी आ रही है। तो चलिए अब डाल लेते हैं हम अपनी भिंडियाँ, जो भिंडी हमने फ्राई करके रखी थी। अगर आपके घर कोई रिश्तेदार आए तो एक बार ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपके रिश्तेदार भी तारीफ़ करते आपकी नहीं थकेंगे। तो ऐसे ही हम इसको मिला लेते हैं और हम इसे ढकना बिल्कुल भी नहीं है, एक से दो मिनट के लिए सिर्फ ऐसे ही चला लेंगे ताकि मसाला जो हमने टमाटरों में डाला वो अच्छे से इसमें ऑब्जर्व हो जाए। तो भिंडी देखिए हमारी करीबन बनकर रेडी ही हो चुकी हैं, आप देख पा रहे हैं अच्छे से, बड़ी ही टेस्टी सी लग रही है देखने में भी। तो भाई अब डाल लेंगे इसमें हम आधा नींबू। नींबू हमने यहाँ पर आधा इसलिए लिया है क्योंकि टमाटर इसमें ऑलरेडी हमने डाला हुआ है। अगर आप नींबू खाना पसंद ना करें तो स्किप कर सकते हैं क्योंकि इसमें टमाटर डला हुआ है। तो अब इसको अच्छे से हम चला देंगे धीरे से, ज़्यादा नहीं करना है नहीं तो भिंडियाँ क्या टूट जाएंगी। तो आराम आराम से जैसे कि मैं चला रही हूँ ऐसे ही आप भी मेरे साथ साथ बना के खाइएगा इसको और चलाइएगा बड़े प्यार से। तो चलिए देखिए भिंडी तो हो गई है हमारी यहाँ पर रेडी। अब गैस को इस जगह पे हम कर लेंगे बंद, ज़्यादा नहीं चलानी है हमें। तो चलिए गैस को बंद कर देते हैं, सर्विंग की तैयारी करते हैं। देखिए लग रही है ना सुंदर सी, गार्निश के लिए रख देते हैं थोड़ी सी प्याज। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन को दबाना नहीं भूलिएगा, जिससे कि आपको मेरी अगली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे और किसी मौसम में भी इसको बनाकर खा सकते हैं। धन्यवाद।